Hello everyone, this is Monika Dua, your geography faculty, welcome to Saffalbats. So, आज की class में हम लोग अपना ये chapter complete कर लेंगे, chapter का नाम है Human Settlement. चीक है, इससे पहले वले class में हम लोगोंने Human Settlement के बारे में कुछ basic चीज़े पढ़ी थी और हम लोगोंने बात करी थी, rural settlement के बारे में, कि जो rural settlement होता है, वो कौन-कौन से type का होता है, clear, उसके बारे में हम लोगोंने बात करी थी, उसमें क्या-क्या features देखने को मिलती है, और वो कौन-कौन से areas में देखने को मिलता है, ठीक है, आज हम लोग बात करने वाले हैं, urban settlements के बारे में कि basically जो urban areas होते हैं वहाँ पर जो settlement होती है मतलब वहाँ पर जो लोग रहते हैं वो किस तरीके से रहते हैं कौन-कौन सी activities में वो indulge होते हैं और हम लोग इसी में ही बात करेंगे कुछ static data के बारे में भी कि कितने पासंट जो Indian population है वो urban areas में रहती है क्यों रहती है उन urban areas में भी कौन सी cities वो mega है कौन सी metropolitan है उन सारी चीज़ों के बारे में आज हम बात करने वाले हैं चलिए चार्ट करते हैं सबसे पहले हम बात करेंगे किसकी urbanization in India की किसकी बात करने वाले है urbanization in India की urbanization मतलब शहरी करण कैसे हुआ हमारे इंडिया में फिर हम बात करेंगे classification of towns की फिर towns का classification जो है उनकी population के basis पे कैसे होता है फिर हम बात करेंगे functional की कि कुछ जो हमारी जो cities होती है कुछ specific functions ही perform करती है उसके बारे में बात करेंगे और last में हम इस chapter को conclude कर देंगे तु चलिए start करते हैं देखे अर्बनाइजेशन इन इंडिया the level of urbanization is measured in terms of percentage of urban population to total population मतलब हमारे इंडिया की total population में से कितने percent जो population है वो urban areas में रहती है उसको आप क्या बोलोगे level of urbanization क्या बोलोगे level of urbanization clear the level of urbanization in इंडिया in 2011 वो 31.16% यादी अगर मैं बात करो इंडिया की total population की तो total population में से 31.16% जो population है वो कहां पर रहती है urban areas में रहती है कहां पर रहती है urban areas में रहती है यानि अगर मैं बात करो इंडिया की 2011 की census के according तो इंडिया के अभी at present 2011 की census के according population कितनी है 1210 million ठीक है उसमें से जो urban population है वो कितनी है आपके 31.16% यही है ना एक देख लेते हैं हां 31.16% ठीक है और rural की कितनी है है रूरल की हम लोगों ने फॉर्स चैप्टर में बढ़ी थी that is 68.8% यह आप ध्यान रखना total population 100 में से 31% 16% population जो है वो urban areas में रहती है और 68.8% जो population है वो आपकी rural areas में रहती है जिससे क्या बता चलता है कि अभी भी इंडिया जो है वो गाउं में बसता है क्योंकि majority of the population अब की कहां रहती है गाउं में रहती है clear आगे बढ़ते हैं उसी में थोड़ा सा पीछे बढ़ते है next वो कह रहा है कि that is quite low बिल्कुल quite low है developed countries की comparison में क्योंकि अगर मैं बात करो developed countries की तो developed countries में 70% से भी ज्यादा जो population है वो अर्बन एरियास में रहती है तो अगर मैं developed countries इंडिया की population को compare करूं urban population को तो वो 70% population here just 31% population very low approximately half का difference है है टोटल अर्बल population has increased 11 fold during the 20th century देखो इसको समझना क्यारा है जो पिछली जो हमारी century रिये 20th century उसमें आप देखोगे तो 1901 में टोटल इंडिया की population कितने परसेंटी जॉर्बन एरियास में रहती थी 100 sorry 10% अब कितनी है 31.16% तो सिरफ कितनी ही increase हुई है 11 fold ही आपकी क्या हुई है increase हुई है यह इसकी बात कर रहे है कि यह देखो यह 10 है यह कितनी है 31 है clear इसी में ही आगे बढ़ते हैं enlargement or urban emergence sorry urban centers and emergence of new towns have played a significant roles in the growth of urban population and urbanization in the country but the growth rate of urbanization has slowed down during the last two decades ध्यान से समझना इसको देखो अगर मैं बात करूँ कि हमारे इंडिया में number of towns कितने थे तो 1901 में देखोंगे तो इंडिया में number of towns थे 1827 अधी कितने है 2011 के according 6171 तो ठीक है number of towns decrease हुए है no doubt क्यारल लेकिन अगर आप इसकी rate देखोगे यह देखोगे तो यह decline हुई है देखो जैसे यहाँ पे just 0% increase हुई then 8% increase हुई then 19 then 31% उसके बाद just 38 46 अब आप क्या देख रहे हो 36% के बाद यह कम हुई है again 31% again 31% तो जो अर्बनाइसेशन की जो rate रही है ना वो कम हो गई है यहाँ पे देखो बढ़ रही थी 90 उई 31 उई 41 उई फिर 26 उई फिर 38 उई 46 उई 36 उई ठीक है up and down up and down रहा लेकिन यहाँ पे आपने क्या देखा कि यह back to back क्या हो रही है कम हो रही है पिछले 10 से 20 सलों में clear तो य यही कह रहा है but the growth rate of urbanization has slow down तो वो जो growth rate रही है वो कम रही है clear आगे दिखते है census of India classifies one centers into six classes अब हमारा जो population के हिसाथ से जो हमारी census of India है उसने इंडिया की population को size के हिसाथ से six parts में डिवाइड किया है class one class two class three class four class five class six class one कौनसी cities है जिन में population one lakh या उससे भी ज्यादा रहती है यानि वो cities जहां पर population one lakh या उससे ज्यादा है उससे ज्यादा कितनी भी हो सकते है but minimum one lakh या उससे ज्यादा और ऐसी कितनी cities है हमारे इंडिया में 468 cities है एसी कितनी cities है 468 cities है और इन cities में कितने percent population हमारी रहती है अर्बन population 60 यानि total जो हमारी urban population है इसका मतलब पते क्या है इसका मतलब यह है कि हमारे इंडिया में total urban population इतनी है इस total urban population में से जो 60% population है वो इतनी cities में रहती है 468 cities में रहती है यह बात आपको समझ में आई है total urban population का 60% जो population है वो 468 cities में रहती है कौनसी 468 cities? class 1 वाली 468 cities class 1 कौनसी cities जिनकी population 1 lakh या उससे जादा है फिर उससे कम वाली जो है 50,000 से लेके 99,099 वो class 2 इस तरीके से class 3 class 4 class 5 ठीक है यह आपको समझ में आगया होगा आगे देखते है इसी में ही इसको थोड़ा सा भी हम देखते है यह देखो यह यह दिखा रहा है देखो आ आपका चो class 1 है चीक है यह इसमें total कितना पर्पॉपॉपलेशन है 60% कितना पॉपॉपॉपॉपलेशन है 60% और बाकी यह लो आपका 2,35 और यह चोटा सा 6 यह इसमें आपकी 40% अर्वन population रहती है यानि 31.16% में से जो class 1 है चीक है उसमें कितनी percent population रहती है 60% और बाकी जो बच जाती है आपकी कौन-कौन सी class 2 class 3 class 4 class 5 और class 6 इसमें कितने percent population रहती है इसमें रहती है total 40% population किसका 31.16% का तो यहां पर आपको यह अच्छे से समझ में आ गया होगा आगे बढ़ते हैं सेंसस ऑफ इंडिया क्लासिफाइज अर्बन सेंटर्स इंटू six classes अर्बन सेंटर्स विड़ पॉपलेशन ओफ मोर देन वन लैक इस कॉल्ड़ सिटी और क्लास चाहूं यानि क्लास वन टाउन वहीं वह कह रहा है वन लैक है उससे ज्यादा जो population होती है उससे क्लास वन टाउन बोला जाता है जो मैं आपको अल्रड़ी एक्स्प्लेइन कर चुकी हूं चीक है ओके सिटी अकमोडेटीड पॉपॉलेशन साइज बिट्वीन वन टू फाइव मिलियन अब ध्यान से सुनना वन टू फाइव मिलियन का मतलब है टेन लैक से फिप्टी लाक्स की बीच की जो पॉपॉलेशन है ऐसी सिटीज को हम क्या बोलते हैं मेट्रोपॉलिटन सिटीज क्या बोलते हैं मेट्रोपॉलिटन सिटीज देखो उसने क्या बुला वन लेक है उससे ज्यादा अब उससे ज्यादा तो कितने भी हो सकती है ना तो वह यह कह रहे हैं 10 लाक्स और 50 लाक्स के बीच की जो पॉपॉलेशन है उसको मेट पता होना चाहिए metropolitan cities होती है 10 लाग से 50 लाग की population के बीच में और mega cities कौनसी होती है जिनके population 50 लाग से भी जाधा होती है यह आप ध्याद रखना very very important clear आगे देखते है majority of the population metropolitan and mega cities are urban agglomeration अब यह वर्ड बहुत important है urban agglomeration क्या होता है तो देखो urban agglomeration का मतलब होता है जब दो mega cities या एक mega एक metropolitan यह जो भी है जो major cities जो होती है एक साथ ही कठी आती है come up together and form a center और वो पूरे एक center form कर देती है तो उसको आप क्या मोलते हो urban agglomeration क्या मोलते हो urban agglomeration अब urban agglomeration के तीन combination हो सकते है अब टाउन एट्स जॉइनिंग अर्बन आउट्ग्रोथ अब आउट्ग्रोथ क्या होता है मालो यह कोई टाउन है mega डाउन है यह metropolitan टाउन है ठीक है clear अब इसका यहाँ पे जो है कोई डिफेंस टाउन है इसका जहाँ पे यह कोई रेलवे टाउन है ठीक है इसका यहाँ पे जो है कोई security टाउन है तो जब एक टाउन और इसके जो अर्बन आउट्ग्रोथ मिल जाते है ठीक है और इस तरीके से जो यह combination बनता है इसको आप क्या बोलोगे अर्बन agglomeration कि एक major town था उसका defense town भी मिल गया defenses जो उसका आउट्ग्रोथ था वो भी समें मिल गया railway outgrowth भी इसके अंदर मिल गया, ठीक है, तो इसके जो भी इसके outgrowth होंगे, वो centers भी अगर इसके अंदर मिल जाएंगे, तो वो क्या कहलाएगा, urban agglomerations, ठीक है, उसके बाद वो कहरा है, two or more contiguous towns with or without their outgrowth, मतला मालो ये कोई mega town है, या metro town है, और ये कोई metro town है, तो ये जब आपस में मिल जाते हैं, ठीक है, यानि ये जब आपस में इसे मिल जाएंगे, तो ये आपका क्या कहलाएगा, अगेन आपका क्या portion कहलाएगा, urban agglomeration, क्या कहलाएगा, urban agglomeration, a city and one or more adjoining towns with their outgrowth, together forming a contiguous spread, मालो ये एक city है, ठीक है, ये इसका railway outgrowth, ठीक है, ये इसका, माल लीजिए, क्य कोई और cities है, अब ये भी मिलने लगे, ये भी बढ़ने लगे, ये भी बढ़ने लगे, और जब ये आपस में पूरे मिल जाएंगे, तो आपका क्या कहलाएगा, ये urban agglomeration, clear, तो urban agglomeration का मतलब basically यही होता है, जब कोई major cities, या major city के साथ related जो उसकी बाकी centers होते है, जब वो मिलते हैं, इकठे हो जाते हैं, form together, तो वो क्या क्यलाता है, अपका urban agglomeration क्यलाता है, clear, ये आँ धियान रख रहां, आगे हम लोग बात करते हैं, more than 60% of, very very important, more than 60% of urban population in India, leaves in class 1 town, class 1 town में रहती है, देखो, ये रहा न, 60% से ज़्यादा जो population है हमारे इंडिया की, बताया था अपका urban population हमारे इंडिया की कितनी है, 31.16%, इसका 60% जो population है, वो कौन से टाउन में रहती है, class 1 town में रहती है, class 1 town कितने है, 468, कितने है, 468, समझ आ रही हो बात, total हमारी urban population है, 31.16%, उसकी 60% जो population है, वो class 1 town में रहती है, clear, आगे बढ़ते हैं, out of 468 cities, 53 cities जो है, वो क्या है, metropolitan cities है, ठीक है, यानि इसको ऐसे समझो, ठीक है, क्या कह रहा है, total कितनी है, out of 4, इसको न, white से करते हैं, ठीक है, ठीक है, वो जागा अच्छे से आपको दिखेगा, out of 468 cities, ठीक है, out of 468 cities, ठीक है, इन में से जो है, ठीक है, कितनी cities, 53, 53 जो cities है, वो आपकी क्या है, metropolitan cities है, यानि, metropolitan cities का मतलब क्या हो गया, 53 cities आपकी ऐसी है, जिनकी population जो है, वो 10,00,000 से 50,00,000 के बीच में है, यानि 10,00,000 से 50,00,000 के बीच में है, चीक है, जो population है, वो 10,00,000 से 50,00,000 cities के बीच में है, उसके बात बढ़ते है, यह समझ आया, अब इन mega city, इन metropolitan cities में से भी, 53 metropolitan cities में से भी, 6,00,000 है, वो क्या है, जिनकी population जो है, वो 5,00,000 है, क्या है, 5,00,000 है, मतलब यहां से भी अगर आप बात करोगे, तो इन में भी, अगर आप देखोगे, ठीक है, इन में भी 468 cities में अगर आप देखोगे, तो 6 cities आपकी कैसी है, मेगा cities है, क्या है, मेगा cities है, मेगा cities का मतलब आप समझते हो, क्या होता है, मेगा cities का मतलब होता है, जिनकी population क्या होती है, वो more than 50,00,000 होती है, more than कितनी होती है, 50,00,000 होती है, यहां तक समझ आगे आपको, more than कितनी होती है, 50,00,000, तो I guess यह आपको बहुत अच्छे से clear हो गया होगा कि 468 cities में कितने percent population रहती है 60% से भी जाधा 60% से भी जाधा population रहती है 468 cities में 53 cities जो है वो आपकी metropolitan cities है और उनमें भी अगर आप देखोगे तो six cities आपकी mega cities है अब आपके दिमाग में question हो रहा हो रहा होगा कि यह जो six mega cities है इसमें सबसे बड़ी mega cities कौन सी है और हां और इन mega cities में कितने percent population रहती है 21% यानि इसमें कितने percent population रहती है 20% population यानि 60% की 21% population तो इनी six cities के अंदर ही रहती है clear clear among them मतलब इस छे cities में से यह जो छे आपकी mega cities है greater Mumbai is the largest agglomeration with 18.4 million people यानि सबसे इन में six cities में की अगर मैं बात करूं तो इसमें सबसे बड़ी आपकी कौन सी है greater Mumbai कौन सी है greater Mumbai और greater Mumbai की अगर मैं बात करूं तो इसमें कितने percent million population रहती है 18.4 million कि 18.4 million और उसके बाद बाकी आपकी कौन-कौन सी मेगा सिटी जली कॉलकाता चेनाई बेंगलूरू एंड हाइदराबान क्या तक समझ आ गया क्योंकि 50 लाग से जादव पॉपलेशन है डली की population 2 करोट के आसपस है उससे जादा ही हो गई 2011 के आपको बता रह सीच में रहती है क्लास वन में ठीक है क्लास मझ वह हो तिया जिनकी population 1 lakh उससे उपर होती है ठीक है दूसरा और 408 में से भी 53 आपकी ऐसी जो मेगा सिटी जाए सारी metropolitan cities है metropolitan cities वो होती है जिनकी population 10 lakhs और 50 lakhs के बीश में होती है फिर उनमें भी आपको six cities ऐसी मिलेंगी जो mega cities है mega cities मतलब population more than 50 lakhs और उस mega cities में भी six में सबसे बड़ी कौन सी है आपकी greater Mumbai है clear तो यह मैंने आपको पूरा समझा दिया आगे बढ़ते हैं यह मैंने आपको देयर रोल आज central और nodal places many towns and cities perform specialized services के रहा है इन रोल के अलावा भी बहुत सारे towns और cities जो है कुछ specific services करते हैं ठीक है some towns and cities are specialized in certain functions and they are known as some specific activities products or services however each town performs a number of function मतलब कुछ towns आपकी ऐसे जो specifically अपनी उजी चीजों के लिए जाने धाते हैं for example अगर मैं डेली की बात करूं तो डेली आपको एक administrative center है क्योंकि आप notice करोगे कि इंडिया के जितने भी administrative work होते हैं वो सारे कहां होते हैं आपके डेली में होते हैं चीक है जितने इंडिया की political capital भी है लेकिन इसके लावा डेली की अगर मैं बात करूं तो डेली जो है वो आपका educational भी एक हब माना जाता है क्योंकि जितने भी coaching facilities भी गहरा है आपकी ठीक है educational facilities है वो आपको यहां मिलेंगी देखने को तो आपने क्या देखा कि एक specific function तो वो कर रहे हैं लेकिन उसके अलावा भी ओर भी वह नंबर ऑफ function perform करती है कोई भी city clear on the basis of dominant or specialized function इंडिया cities and towns can be broadly classified as follows ठीक है तो कौन-कौन से cities होती है administrative towns industrial towns जहां पर बड़े-बड़े इंडस्ट्रिस भी गहारा setup हो गई थी transport cities जहां बड़े-बड़े पोर्च भी आपकी होते हैं commercial towns trade के लिए जो famous है mining towns जहां पे बहुत सारी माइन माइन माइन्स मतलब वो निकाला जाता है मिननल्स भी गहारा garrison condonment sound जो आपके टाउंस जो आपके एरिया जिसमें जो आपके जो पीपल defense से related होते हैं उनकी needs को cater करता है educational towns जैसे आपका फिलानी भी गहारा हो गया कोटा भी आ जाएगा इसमें religious and cultural towns जो religious purpose से बहुत वो है famous जैसे पूरी हो गया आपका clear और टूरिज जहांपे लोग घूमने जाते हैं for example आपका शिमला हो गया मनसूरी हो गया ठीक है बाकी इनके बार में अभी हम डेटेल में भी पढ़ रहे हैं चलो सबसे वहले हम बात करते है administrative towns town supporting administrative headquarters almost आपको यह कौन मिलेंगे almost आपको यह capitals मिलेंगे higher order are administrative towns such as चड्डिगर न्यू डेली बापार शिलोंग गोवा हर्टी इंपार शिनगर गांदी नगर जैपूर चैनल नोटिस क्या होगा आपने almost आपकी क्या है सारी capitals है ठीक है तो यह आपके क्या होती administrative towns होती है administrative काम के लिए यह cities होती है ठीक है अब आपको क्या गरदा है आपको इनमें सारी cities की examples याद करने है यह ध्यान रखना clear industrial industrial constitute primotive force of these cities such as Mumbai Salim Coimbatore आपको बता है Coimbatore को हमारे इंडिया का Manchester बोला जाता है North India South India का Coimbatore is called Manchester of Manchester of South India क्यों बोला जाता है क्योंकि बहुत सारी textile industries यहां पर है clear समय जारी बात Modi नगर जम शेथपूर स्टील सेटी होगी हमारे इंडिया की चीक है स्टील की वाज़से आपे बहुत सारी क्या है और वह है इंडस्ट्री सेट अप है उगली बिलाई एट्सेक्टरा clear यह आपको बता हो न चीए next transport engaged in export and import activities जैसे कांडला कांडला आपका कहां पर है गुजरात में है ठीक है कोची कोजी खोड़े विशाखा पटनावेट सेक्टरार हब्स ओप इन्लाइंड ट्रांसपोर्ट सचे साग्राधूलिया मुगल सराइड इत्रासी कट्डि इन लाइड ट्रांसपोर्ट बेसिकली वह ओते हैं जाउब के तो यहां पर आपका इंट्र चेंजिंग होता है जैसे मेट्रों में आप लोगों ने देखा होगा में जो इंट्र चेंजिंग मेट्रों से डेली की अगर मैं बात करूं तो कौन से राजीब चोक है कश्मीरी गेट है तो सेम ऐसे ही ट्रांसपोर्ट से रिलेटेड जो मेजर अगर आप रेलवेस की बात करो तो जैसे आपने कहीं एक स्टेट से दूसरे बहुत नंबे पतब इंडिया में ही कहीं बहुत नंबा जाना है तो बीच में मेजर स्टेट्स होते हैं जहां पर आपका वो चेंज होता है तो वो यह इन्लैंड ट्रांसपोर्ट में आ जाते है उसके बाद है कमर्शियल टाउंस ठीक है ट्रेड और कॉमर्स में यह स्पेशल होते हैं जैसे कॉलकता हो गया ट्रेड होता है बहुत जादा सारनपूर हो गया सटना एट्सेक्टरा आगे बढ़ते हैं माइनिंग टाउंस माइन्स हैं बहुत जादा रानिगन जारिया गारिशनगहे गंटॉणमेंट देखो गारिशन कंटॉरमेंट टाउंस कौनसे होते हैं मैं आपको बता देती हूं विसिकली यह जो टाउंस होते हैं गर्रिसल इंट टाउन्मेंट्स जो टाउन होते हैं यह आपके वेच केटरदा नीट्स ओफ वेच केटरदा नीट्स ओफ पीपल इन डिफेंस जो भी लोग डिफेंस में होते हैं उनकी नीड को यह क्या करते हैं केटर करते हैं बेसिकली ठीक है गैरिस्टन टाउन्स बोला जाते हैं जैसे अ अंबाला जलंधरमाओ बाविना उदंपूर इसेक्ट्रा यह सब हो गया आपको यह सारे नाम याद करने है नेक्स एजुकेशनल टाउंस एजुकेशनल टाउंस बिसिकली आपके एजुकेशनल आस्पेक्ट से इंपॉर्टेंट होते है जैसे अलावाद है पिलानी है बिट् स्जियस आइड कल्च्रवल डिलीजेस परपस से जो बहुत वहांश है वारंज़ी अथूरा नेश्यर अम्रेट को गोल्ड़न tomorrow Unless it ऋन्वह मुल्द पूत कर में ब्रह्माजी का टेंपल है वेमस है यह ब्रह्माजी का है option कि यहीं सब्द कर भिर भी लगता 되어 यह ठीक है ब्रह्मा जी टैंपल ठीक है इन फाक्ट वल्ड का इक लोग ता ब्रह्मा जी टैंपल यहां मिलता है पुश्कर में ठीक है तिरुपती होगे कुर्षेत्रा होगे हरिद्वार उजेन ये सारे आपके होगे अब देखो जैसे आप शिमला को देखो तो शिमला जो है न वह आपका एक एड्मिनिस्ट्रेटिव टाउन भी है लेकिन साथ ही साथ जो है एक वह टूरिस्ट टाउन भी है तो यह आप ध्यान रखना उसके आद आपका जोदपूर हो गया पच्चमणी एंपी में हो गया जै सब अब आपका ख्रीक है तुई आपके टूरिस्ट मजों यह हो गया आपके मेज्व्य टाउन चोन फुंक्जन के बेसिस पे क्या थे डिस्क्राइब हुव है थे अब हमकरेंगे on dat पर सिटी मेशन की तेंखो यह स्मार्ट सिटी जो मिशन है वहला तो आपको यह स़ tuam 2015 को कबला उन्चु आता है smart city mission 25th June 2015 को ठीक है the objective of the smart mission is to promote cities that provide core infrastructure a clean and sustainable environment and a give a decent quality of life basically इसका काम क्या है कि cities को इस तरीके से convert करो जहाँ पर लोगों की जो life quality है वो क्या हो सके improve हो सके अब life quality तभी improve होगी जब वहाँ पर क्या होगा वहाँ पर basic infrastructures अच्छे होंगे ठीक है sustainable environment होगा polluted वो नहीं होगा आपका environment नहीं होगा इस तरीके से one of the features of smart cities is to apply smart solutions to infrastructure and services in order to make them better तो करना क्या है smart जो है वो solution provide करने है infrastructure जो है वो smart बनाना है जैसे digital payments भी गया यह सब हो गया ठीक है services आपको smart create करनी है clear for example making areas less vulnerable to disasters using fewer resources and providing cheaper services मतला areas को ऐसा बना रहा कि जिसकी उनका disaster क्योंपर काम बेंबागता है ठीक है कम से कम resources को यूज करके और जोहर कम अच्छी से अच्छी services प्रोवाइड कर सके और बहुत ही कभ गीमत पर कोस्ट पर यह है तो फोकस इस ओन सस्टनेबल और inclusive development अब देखो development कैसा करना है सस्टनेबल मैंने आपको वहले भी विताया था सस्टनेबल development क्या होता है सस्टनेबल development में मेजर तीन चीज़े होती है पहला पहला क्या होता है two cater then present nature present nature without compromising the future needs future needs को भी compromise नहों हो और without the harm of environment environment को भी कोई हाम नहों तो ऐसा जो development होता है वो sustainable होता है less inclusive होना जिए यह निया को ही उसका फायदा हो रहा है उसमें सोसाइटी के सभी पार्ट को लेका चलना है ठीक है और आइडिया इस्टू लोग आट कॉंपाक्ट अरियाज क्रीटर राप्ली केबल मॉडल विच विल एक्ट लाइक लाइक लाइटाउस चू अधर एस्पारिंग सिटेस मतला दूसरी स सिटी जो है वो उसको अड्म करने के योशिश कर से हैं तो हैसा राप्ली का मॉडल जो है वो क्रेंट करना है स्मार्स इंटी मिशन तो इसमार्टी मिशन तो मिशन में आपको 005 00.bulb final में लिगो याद करना है यह लोगों बात करी है December क्लस्टर्ट समी क्लस्टर हैम लेके लिए लाउं टिस बाथ करी तहीं इस मध लेक्षेस की सटर्टिंग में जो अर्बान डेटा बताया है सारा ठीक है कि वह सारा स्थेटव डेटा आपको याद रखना है कितने परसेंट पॉपलेशन इंडिया के अर्बन पॉपलेशन है तो चाप्टर बहुत स्था इज़ी है ज्यादतर चीजेंगे सब को याद करनी है तो मेरे end से ये chapter हो जुगा है I hope आपको भी समझ में आ गया होगा Rather than that अगर आपके कोई भी doubt है तो आप मुझे comment section भी बताना मेरे कोशिश रहती है comments में ही comment sections के answers उसे time पर देने की तो आप लोग notice कि अगरो जब आप लोग comments देते हो तो मैं साथ साथ उसके answers भी reply कर देती हूँ ठीक है तो चलिए आज के लिए इतना ही हम लोग मिलेंगे next class में Bye Bye, Take Care and Have a Nice Day